के जमाने में कैसे आए?
सर एक और सबूत की तरफ मैं आपको लिए चलता हूं, क्योंकि बहुत जल्दी जल्दी ये सबूत मेरे को आपके सामने रखने हैं, वक्त कम है। एक और सबूत उसकी तरफ मैं आपको लिए चलता हूं। यहां पर देखिए जरा, आपको इस मूर्ति के बाद जरा इस तस्वीर की तरफ आइए। यहां पर जब भी कभी आपने देखा होगा किसी एक स्ट्रक्चर को तोड़ा जाता है तो उसके भग्नावशेष मिलते हैं, उसके खंडित हिस्सों के जरिए ये समझने की कोशिश की जाती है कि यहां क्या रहा होगा। अब ये देखिए, ये पद चिन्ह है, ये असल में पद चिन्ह नहीं है, पैर ही है। ये किसी मूर्ति का पैर है और ये पैर ये बताने के लिए काफी है कि यहां पर और भी मूर्तियां थीं, वो अकेली मूर्ति नहीं, उमा महेश्वर जो संभवतः होगी। यहां पर ये देखिए, ये पैर भी देखिए, ये पैर अगर यहां पर है तो निश्चित रूप से मूर्ति का दूसरा हिस्सा भी रहा होगा और इसको जब तोड़ा गया होगा तो ये हिस्सा टूटकर अलग हुआ होगा जो यहां पर देखने को मिलता है। अब ये भी अगर बुत परस्ती गुनाह है तो ऐसी एक जगह पर जहां अल्लाह की इबादत होती है उसके अलावा कुछ भी वहां गुनाह माना जाता है, किसी और के सामने सिर झुकाना, तो फिर यहां पर ये मूर्ति का हिस्सा क्या कर रहा था? क्या ये भी किसी खंडित मूर्ति का अवशेष है और क्या ये इसी तरफ इशारा कर रहा है? Ashwani Dubey ji.
ये बात तो जब आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट कोर्ट में सबमिट होगी तो उसके बाद निकल के आ गया। बहरहाल मेरा दो बिंदुओं की तरफ दिनेश भाई इशारा है। हमारे देश में रूल ऑफ लॉ प्रिवेल करता है, हम बार बार संविधान की बात करते हैं, उसी रूल ऑफ लॉ के थ्रू ही तो मेथड ये अडॉप्ट किया जा रहा है। उसी code of civil procedure code का तो ये पार्ट है कि आप असर्टेन करेंगे कि इस रिलीजियस स्ट्रक्चर का नेचर क्या है। उसी
नहीं तो उसी में तो यह कहा जा रहा है कि 1991 का प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट आपको उसके बाद किसी भी जगह पर जाकर सबूत तलाशने से भी रोकता है।
नहीं, बार वो सूट फाइल करने से रोकता है, लेकिन तीन बातें वहां पर उसमें एक्सेप्शन है। पहला एक्सेप्शन यह है कि कोई बिल्डिंग 100 साल से पुरानी है। दूसरा एक्सेप्शन यह है कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने उसको टेक ओवर किया है।
नहीं, आप मुझे यह बताइए Ashwani Dubey ji, क्या खंडवा वाले मामले में भी?
तीसरा, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, तीसरी बात खंडवा पर भी आते हैं।
हाँ,
तीसरी बात वो यह है कि किसी भी प्लेस के धार्मिक स्वरूप को पता लगाने पर रोक नहीं है, रिलीजियस स्ट्रक्चर को बदलने पर रोक है, लेकिन उसका स्वरूप पर पता लगाने में रोक नहीं है। अब खंडवा की बात पर हम आ जाते हैं, आप भी मध्य प्रदेश के हैं, हम भी मध्य प्रदेश के हैं। खंडवा के जो जगह है वहां को ASI ने पहले से टेक ओवर किया हुआ था और इसीलिए वहां पर एक्सेप्शन है प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट में कि जो ASI protected buildings हैं वहां पर प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट लागू नहीं होगा।
ASI protected buildings में प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट लागू नहीं होगा और उसके बारे में Ashwani Dubey ji ये बहुत क्लियर कट कह रहे हैं कि जहां नेचर क्या है यही पता करना है, वहां आप इसके अनुसंधान को नहीं रोक सकते।
करेक्ट,
आप वहां पर चीजों को रोक सकते हैं जहां पर उसके परिवर्तन की बात हो रही हो कि नेचर ये था, धार्मिक नेचर ये था, लेकिन इसको परिवर्तन किया जा रहा है, वो परिवर्तन नहीं होगा, लेकिन नेचर क्या था ये असर्टेन करने के लिए कोई अनुसंधान हो रहा है तो इसको रोका नहीं जा सकता।
करेक्ट।
1991 प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट को इस निगाह से इंटरप्रेट करने वाले कितने लोग हैं इस देश में, यह भी समझेंगे।